दोस्तों आपका स्वागत है Indian Industrial Tutorial में। दोस्तों हम हाजिर हो गए हैं बहुत सारी वैकेंसीज लेके और मल्टीपल डिपार्टमेंट में। जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे होगे Gujarat state fertiliser and chemical limited, जो दोस्तों बड़ोदरा लोकेशन के लिए। यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे तो अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी ग्रेजुएट और टेक्नीशियन। तो ग्रेजुएट की बात करूँ मैं, मतलब जी ई ए के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों डिग्री में मांगा four year full time course मांगा है, जो दोस्तों मिनिमम पाँच पचास परसेंट के साथ अब ब्रांचेज दी गई हैं, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, केमिकल और civil, computer science, information technology, instrumentation control. तो दोस्तों यहाँ नेक्स्ट टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए जो जो थी, जो टीए के लिए, जहाँ पर दोस्तों three year full time course मांगा गया है, यहाँ पर मिनिमम पचास परसेंट मांगा गया है। यहाँ पर ब्रांचेज हैं mechanical, electrical, chemical, civil, computer science, information technology और इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल। नेक्स्ट तो दोस्तों ट्रेड अप्रेंटिस के लिए वैकेंसीज, जहाँ पर दोस्तों BSc three year full time course मांगा विद मिनिमम पचास परसेंट के साथ। यहाँ पर बता दिया गया कि with chemistry as principal subjects and physics and mathematics, तो यहाँ बता दिया गया है। नेक्स्ट बात यहीं पे दोस्तों आईटीआई और यहाँ पर ट्रेड साठ परसेंट के साथ, तो बाकायदा यहाँ पर बता दी गई है कि M M C P I M C P C O P A, fitter, electrician, draftsman, mechanical and draftsman civil. तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप दो हज़ार उन्नीस और बीस के पास आउट हैं तो आप इसे दस दिन के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको G S F C L I M I T E D dot com पर जाना पड़ेगा, उसमें कैरियर ऑप्शन में करंट ओपनिंग में जाना पड़ेगा। मैं आपको दिखा दूंगा आप वहाँ पर कैसे पहुँचोगे। बाकी के यहाँ पर नोट दिया गया है सारी चीज़ें कि ये जॉब नहीं है, ये अप्रेंटिस है। तो आपको मैं दिखा दूँ कि आप वहाँ पर कैसे पहुँच पाओगे। तो दोस्तों आपको सर्च करना है गूगल पे जाके GSFC, जैसे सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे एक मिलेगा G S F C e recruitments web. तो आपको इसको प्रेस कर देना। जैसे आप प्रेस करोगे तो आपके सामने पूरा ये आ, आ जाएगा। जैसे केमिकल के लिए, सिविल के लिए जो वहाँ पर वैकेंसीज थी वो सारी यहाँ पे दी गई हैं। तो आप ऊपर लिंक भी दिख रहा होगा, तो डायरेक्ट लिंक पे भी जा सकते हो। यहाँ पे न्यू एप्लीकेंट, जैसे मैं जो अभी पच्चीस बारह दो हज़ार बीस इसकी लास्ट डेट है, यहाँ पे रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक, और ये सोलह बारह दो हज़ार बीस से स्टार्ट हो चुका है। तो आप यहाँ पर जैसे कि नए हो, आपको केमिकल में टेक्नीशियंस अप्रेंटिस के लिए भरना है, तो हमें न्यू एप्लीकेंट पर आपको प्रेस कर देना है। और न्यू या जैसे कि यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई है, first name, middle name, surname, category, सारी चीज़ें बढ़ते हुए आधार कार्ड और टोकन आपको जनरेट कर लेना है यहाँ से। तो नेक्स्ट स्टेप आगे चलते जाना है। तो दोस्तों नेक्स्ट वैकेंसी तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट वैकेंसी है NRL. यहाँ पे आप देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे general manager, chief general managers के लिए प्रोजेक्ट पाइप के लिए वैकेंसीज हैं। और यहाँ पे जो वैकेंसीज हैं, क्वालिफिकेशंस हैं, वो सारा कुछ डिस्कशन करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हम वैकेंसी और एज के बारे में यहाँ पर बता दिया गया है। और भी बहुत सारी ये जो है next vacancy general manager, chief manager technical के लिए है, ये जीएम और सी जी एम फाइनेंस के लिए है, project pipeline senior manager chief manager के लिए, senior manager chief manager piping के लिए है, असिस्टेंट मैनेजर और मैनेजर प्रोजेक्ट प्लानिंग के लिए, ऑफिसर्स के लिए, कॉर्पोरेट प्लानिंग के लिए, ऑफिसर्स फाइनेंस के लिए वैकेंसीज है। इसका जो स्टार्टिंग डेट है नौ बारह दो हज़ार बीस है, जिसका लास्ट डेट है चौबीस बारह दो हज़ार बीस तक आप इसे अप्लाई कर सकते हो। बाकायदा यहाँ पे इसका क्वालिफिकेशंस बताया गया है कि आपका जो है जैसे कि G M S chief general manager project pipelines के लिए वहाँ पर फोर ईयर बैचलर डिग्री मांगा गया है, किसी भी A I C T या you C C approve institute होना चाहिए। एक्सपीरियंस भी यहाँ पर बता दिया गया पच्चीस अट्ठाईस, मतलब पच्चीस जनरल मैनेजर, अट्ठाईस चीफ जनरल मैनेजर के लिए। ऐसे यहाँ पर सारी चीज़ों किससे रिलेटिव होना चाहिए, जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, ऐसे यहाँ पे सभी का बताया गया, सभी जो क्वालिफिकेशंस। और मैंने आपको बताया था जिन जिन डिपार्टमेंट में वैकेंसीज़ हैं उसके लिए मैं आपको बता दूँ कि नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिलेगा, क्योंकि मैं एक एक डिटेल में बताऊंगा तो बहुत बड़ा नोटिफिकेशन हो जाएगा, तो मैं नहीं चाहता कि बहुत बड़ा नोटिफिकेशन हो जाए। असिस्टेंट मैनेजर देखो यहाँ पर क्वालिफिकेशन सारा कुछ बताया गया है। असिस्टेंट मैनेजर जो आपको प्रोजेक्ट प्लानिंग के लिए वहाँ पर four year bachelor degree B B tech civil mechanical electrical chemical electronics instrumentation चलेगा यहाँ पर, लेकिन इंस्टीट्यूट आपका A I C T U C से अप्रूव होना चाहिए। यहाँ पर बता दिया गया है कि एक्सपीरियंस पाँच मतलब असिस्टेंट मैनेजर आठ मैनेजर के लिए ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया। जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यहाँ पर बता दी गई हैं और सभी का बताया गया एक्सपीरियंस जो है एक बारह दो हज़ार बीस के हिसाब से काउंट किया जाएगा। ऑफिसर फाइनेंस के लिए भी बता दिया गया, क्वालिफिकेशन सारी डिटेल्स हैं। तो यहाँ पे आपका जो है बेसिक पे बता दिया गया स्किल, तो यहाँ पर प्लेसमेंट सिलेक्शन प्रोसेस आपका पर्सनल इंटरव्यू, बाकी डॉक्यूमेंट जो भी लिखे हुए हैं और जो आपका प्रोविज़न पीरियड है वन ईयर का है, तो यहाँ पर सारी चीज़ें आप अच्छे से देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आ, मैं आपको लेके चलूँगा इस चीज़ इन चीज़ों को पढ़ लें, मैं आपको फाइनली मैं लेके चलूँगा आपको कि आप इस फॉर्म को और इस नोटिफिकेशन को कैसे पा पाएंगे। और ये मैं आपको लेके चलता हूँ। तो जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जिन्हें आपको अच्छे से पढ़ के इस फॉर्म को फिल करना है। तो अब चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट और W W W dot N R L dot co dot in को चलना। तो दोस्तों अब जैसा कि देख रहे हो मैंने ऑफिशियली वेबसाइट इसकी खोली है W W dot N R L dot co dot in. तो मैं नीचे की तरफ जाता हूँ, यहाँ पर देखो एक कैरियर ऑप्शन दिया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो एक कैरियर ऑप्शन आपको मिलेगा। देखो नीचे की तरफ ये वाला कैरियर ऑप्शन है जिसे मुझे प्रेस करना है। मैं आपके सामने इस कैरियर ऑप्शन को प्रेस कर देता हूँ तो मेरे सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। देखेंगे यहाँ पे ये तरीके का कुछ इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपको एक मिलेगा करंट ओपनिंग, तो करंट ओपनिंग को आपको प्रेस कर देना है। जैसे आप करंट ओपनिंग को प्रेस करोगे तो यहाँ पे कुछ नया, एक नया इंटरफेस होगा जहाँ पे सारे डिटेल्स इस नोटिफिकेशन के बारे में दी होगी। जैसा कि ये यहाँ पे अप्लाई देखेंगे आप तो यहाँ पे अप्लाई ऑप्शन दिया है, ये वही नोटिफिकेशन है three two zero two zero. तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन भी देखो, ये नोटिफिकेशन दिया हुआ है और यहाँ से आप इजीली अप्लाई करना है तो अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि अप्लाई करना है तो यहाँ पर प्रेस करके अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बाकी की इस इस नोटिफिकेशन के बारे में मुझे लगता है कि आपको फुल जानकारी मिल चुकी होगी। तो हम चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन की तरफ। तो दोस्तों नेक्स्ट आप देख रहे होगे वैकेंसी यहाँ पे उत्तर गुजरात वीज कंपनी लिमिटेड में है, जहाँ पे आप देखोगे तो विद्युत सहायक मतलब जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी है। तो यहाँ पर पूरा बता दिया गया है सैलरी स्ट्रक्चर, ठीक है। और इसके क्वालिफिकेशन यहाँ पर बात करूँ तो full time B electrical B tech electrical मांगा गया है, जो आपको अच्छे इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, यू सी जी और ए आई सी टी से अप्रूव होना चाहिए, मिनिमम फिफ्टी परसेंट होना चाहिए विदाउट ए टी के टी के। एज क्राइटेरिया में बता दिया गया थर्टी फाइव ईयर्स और बाकी के अल, अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग बता दिया गया। यहाँ पर आठ बारह दो हज़ार बीस के हिसाब से काउंट किया जाएगा। एज की छूट जो दी गई है वो भी यहाँ पे बता दी गई है, ठीक है। तो नेक्स्ट आगे चलते हैं दोस्तों, इसके बारे में मैं डिस्कशन कर नेक्स्ट यहाँ पर वैकेंसीज जो है बता देगा कि क्या पूरा के कितना क्या है वो पूरा अपना खुद से पढ़ लें। फ़ी फ़ी यहाँ पे बता दी गया है कि पाँच सौ रुपये जैसा फ़ी लगेगा unreserved S S C B C E W S के लिए, दो सौ पचास रुपये लगेगा S T S C category के लिए। और वो डिटेल में इसका जो स्टार्टिंग डेट है आठ बारह दो हज़ार बीस और ये लास्ट डेट है अट्ठाईस बारह दो हज़ार बीस। बाकी की जो टर्म्स कंडीशंस हैं वो यहाँ पे बता देंगे, उन्हें आपको खुद से पढ़ना पड़ेगा। मैं आपको बता दूंगा ये एप्लीकेशन आपको कहाँ प्राप्त होगा। यहाँ पर जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो आपका जी के ई एल मतलब इंग्लिश लैंग्वेज, इलेक्ट्रिकल सब्जेक्ट से आने का, कंप्यूटर नॉलेज और गुजराती लैंग्वेज ग्रामर आएगा। यहाँ पे बता दिया गया कितना कितना परसेंट उसमें से रहेगा। तो आपका सिलेक्शन प्रोसेस पूरा यहाँ पे बता दिया गया, उसे आपको पढ़ना पड़ेगा। और the question paper will be in English language only, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। मैं आपको लेके जाऊंगा कैसे यहाँ पे, और एक चीज़ मैं आपको समझा दूँ, यहाँ पे जो क्वेश्चन रहेंगे उसमें कुछ नेगेटिव मार्किंग भी है। मैं आपको बताता हूँ कहाँ पे लिखा हुआ है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है वन बाई फोर्थ मार्क, हाँ ठीक है, नेगेटिव मार्किंग है, तो उसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो मैं आपको लेके चलता हूँ नोटिफिकेशन की तरफ। अगर आपको नोटिफिकेशन और अप्लाई लिंक की तरफ जाना है तो आपको पहले सर्च करना पड़ेगा UGVCL dot com slash J O B S slash I N D E X dot H T M, जैसा कि ऊपर आपको लिंक देखने को मिल रहा होगा, ये सामने लिंक है। तो हम नीचे की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो आपको देखो यहाँ से नोटिफिकेशन मिल जाएगा इलेक्ट्रिकल के लिए। अगर आपको अप्लाई करना है तो आपको यहाँ से अप्लाई करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे मैं आपको सामने अप्लाई करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल प्रेस कर दिया मैंने, मैंने प्रेस किया तो यहाँ पे जो गाइडलाइंस हैं, जो सारी चीज़ें वो दिया गया है। अप्लाई करना है मुझे अट्ठाईस बारह दो हज़ार बीस तक अप्लाई कर सकता हूँ, तो मैं अप्लाई पे प्रेस कर देता हूँ। मैंने प्रेस किया तो यहाँ पे एप्लीकेशन खुल गया और मैं इसे पूरा फिल करके और नेक्स्ट स्टेप की तरफ कंटिन्यू चला जाऊँगा, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। दोस्तों नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट वैकेंसी है West Bengal Pollution Control Board. जो दोस्तों नोटिफिकेशन आपको दिख रहा होगा zero one oblique W B P C B oblique two zero two zero, ध्यान रखना। तो यहाँ पे जो असिस्टेंट इन्वायरमेंट इंजीनियर के लिए वैकेंसीज है, जूनियर इन्वायरमेंट इंजीनियर के लिए वैकेंसीज है, इन्वायरमेंट एनालिस्ट के लिए वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन सबका बैचलर डिग्री बताया गया और डिप्लोमा भी electrical, bio technology, chemical, civil, mechanical, environment, instrumentation, automobile, public health and engineering. तो यहाँ पर रिलेटिव ब्रांचेस सारी बता दी गई हैं, सभी का बताया गया है। तो आप यहाँ पे ज़्यादा जानकारी में भी मैं आपको बताऊंगा। सीनियर अकाउंटेंट के लिए वैकेंसीज हैं, तो यहाँ पे अकाउंटेंट क्लर्क के लिए वैकेंसीज है, लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए वैकेंसीज है। तो यहाँ पर सभी का क्वालिफिकेशन यहाँ पर बताया गया। जूनियर इन्वायरमेंट असिस्टेंट के लिए वैकेंसीज हैं, सबका कैटेगरी वाइज बता दिया गया है। और यहाँ पे स्टार्टिंग डेट है दस बारह दो हज़ार बीस, इसका लास्ट डेट है इकतीस बारह दो हज़ार बीस। मैं आपको बता दूँ इसका जो ऑफिशियली वेबसाइट है W W dot W B P C B dot G O V dot in slash noti N O T I C E S notice. तो यहाँ पे आपको जाना रहेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ आप डायरेक्ट कैसे पहुँच पाओगे इस नोटिस। तो आपको गूगल पर जाके सर्च करना है W B P C B dot G O V dot in. जैसे ही आप स्लैश यहाँ पर सर्च करोगे तो आपको कुछ इस तरीके के इंटरफेसेस दिखेंगे। तो यहाँ पे आपको जो न्यूज़ एंड इवेंट्स दिखेंगे, इसमें एक नोटिफिकेशन आपको तो ये वाला जो है ऑलरेडी हम देखो इस बारे के बारे में आ, सर्च कर रहे थे, ऑलरेडी मैंने इसे प्रेस कर दिया है ये वाला, तो इसी के बारे में बात कर रहे थे तो मैंने इसे प्रेस कर दिया है। अभी इसका देखो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा, आ, देख लेते हैं।
तो मैंने उस लिंक को ओपन हो गया है। तो यहाँ पे देखो इसका 10 दिसंबर स्टार्टिंग डेट, इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस लास्ट डेट यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आपको करना है, तो रजिस्ट्रेशन को आपको प्रेस कर देना। आपने ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है तो ऑलरेडी लॉगिन टर्म्स कंडीशंस को वहाँ पे आपको पढ़ लेना है किसके लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको किसके लिए अप्लाई करना है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, सारे क्राइटेरिया पढ़ के अच्छे से नोटिफिकेशन को, तो यहाँ पे इजीली आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस नोटिफिकेशन में इतने नए नोटिफिकेशन लेके आएंगे, तब तक के लिए चैनल को कर लो सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट करो। जय हिंद, जय भारत।